संग में मैंने ये भी पाया कि वहाँ पर अपरकास्ट हिंदूओं का पूरी तरीके से वर्चस्व है मुसल्मानों और अन्य धर्मों के लोगों से नफरत करना सिखाय जाता है समिधान को वो नहीं मानते हैं उनके लिए मनू महराज हैं मनू भगवान हैं महरसी मनू हैं और मनू समर्ती उनका आदर्श ग्रंथ भी हैं एक तरीके से धीरे धीरे वो इतना ब्रेनवास कर देते हैं कि कटरता पैदा हो जाती है और इतनी कटरता कि आत्म बलिदान की इच्छा होने लगती है तो एक तरीके से फिदाईनी दस्ते के रूप में तयार कर देते हैं कई बार लोग ये पूँचते हैं कि आपने राष्ट्रिय स्वयम सिवक्संग को क्यों छोड़ा उसकी क्या वज़े है तो उसकी कई वज़े हैं आज मैं आपको वो दस कारण गिनाना चाहता हूँ जिनकी वज़े से मैंने RSS को छोड़ा सबसे पहली बात तो ये हैं कि वो लोग एविज्यानिक बाते सिखाते हैं और मेरा सबसे पहला जो उनके साथ एक विद्रो जो सुरू हुआ बगावत जो सुरू हुई कि आप जो स्कूल में पढ़ाया जा रहा है और जो आप साखा में सिखा रहे हैं वो दोनों मेल नहीं खाता है लुस्त के बातों पर हम विश्वास करें तो एव घ्यानिक बातें इस तरह की बहुत सारी सखाई जाती थी मुसल्मानों और अन्य धर्मों के लोगों से नफरत करना सिखाय जाता है तो यह नहीं कहा जाता था कि इन धर्मों से नफरत करनी है लेकिन यह सिखाय जाता था कि यह आकरांता है मलेच है, यवन है, विदेशी है, विधर्मी है ये बाहर से आयोए लोग हैं, इनका इस धर्ती से कोई लेंदेना नहीं है, ये ना भारत को जन्म भूमी मानते हैं, ना पुर्ने भूमी मानते हैं, ना पित्र भूमी मानते हैं, ना धर्म भूमी मानते हैं, तो इस तरीके से अन्य धर्म के लोगों के प्रती नफरत का भाव वो चीजें थी, कि आप जिस्मानी तोर पे मजबूत हों, नए कि आप दिमागी तोर पे मजबूत हों, तो आप साररिक कीजिए, गयायाम कीजिए, एक्ससाइज कीजिए, लेकिन दिमाग कम इस्तेमाल कीजिए, फिर वहाँ पर जो हैजमेनी थी, जिन समुदायों का कबजा खास तोर पे कहने के लिए समगर हिंदू समाज था, व्रहतर हिंदू समाज की बात की जाती थी, लेकिन संग में मैंने ये भी पाया, कि वहाँ पर अपरकास्ट हिंदूओं का पूरी तरीके से वर्चस्व है, और उनमें भी खास तोर पे ब्रहमन और बनिया समुदाई, प वैसा नीचे तक आना चाहिए, ऐसा उनका भावना रहती है, और समिधान को वो नहीं मानते हैं, उनके लिए मनु महराज है, मनु भगवान है, महरसी मनु है, और मनु स्मर्ती उनका आदर्स ग्रंथ भी है, और साखावों में, कारकमों में, संग के विभिन परकार के कि मनुस्य तू महान रें तू मनु की संतान रें तो वह मनु को इतना जाधा जोड़ देते हैं और एक तरीके से मनुवादी लोग हैं और जाती को विसिष्टता बानते हैं वरणु का पूरी तरीके से समर्थन करते हैं उनकी कतनी और करनी का फरक भी मैंने बहुत साब तोर पर देखा हम लोगों को मोटिवेट करके, हम लोगों में बलिधानी बाहवना भरके हम को बेज़ दिया उन्होंने अउध्या की तरफ ट्रेन में बिठा दिया और हम को मोटिवेट करने वाले लोग या तो भीलवाडाई रे गए या फिर अजमेर तक साथ चले और अजमेर से वापस आ गए तो वो दूसरों को इन चीजों में जोग देते हैं और खुद को बचाए रखते हैं जब भी दंगा फसाद और कुछ चीज़ें होती है तो संग के बड़े जो अधिकारी हैं और नेता है उनके बच्चे उसमें सामिल नहीं होते हैं और वो सामान्य जो स्वम सेवक होते हैं दूसरे समुदायों के उनको आगे करते हैं हिंदी हिंदू हिंदू हिंदूस्तान की बड़ी बाते हैं लेकिन उनके जो संताने हैं वो मिसेनरी कॉन्वेंट स्कूलों में अंग्रेजी माध्यम के स्कूलों में पढ़ते हैं और हमें हिंदी के प्रती प्रेम भाव और मात्रिवासा और राजवासा राश्टवासा कह करके सारी बाते कही जाती है। एक तरीके से धीरे धीरे वो इतना brainwash कर देते हैं कि कटरता पैदा हो जाती है और इतनी कटरता की आत्म बलिदान की इच्छा होने लगती है तो एक तरीके से फिदाईनी दस्ते के रूप में तयार कर देते हैं जैसे जब राम मंदिर की कारसिवा के लिए पहली बार में गया तब हम लोग गीद गा रहे थे कि राम जी के नाम पर जो हम मर जाएंगे दुनिया में अपना नाम हमर कर जाएंगे तो पिल्कुल मरने मरने की स्थिति में हम आगे थे आदर्सों की बातें बहुत होती है लेकिन उन आदर्सों का आचरण में व्यावार में उन सिद्धांतों को स्वेम सेवक में हमने नहीं देखा तो जो हिंदुवा सोधरा सरवे की बात करते थे और नहिंदू पतीतो भवेत की बात करते थे वही लोग जातिगत भेदभाव और चुवाचूद भी करते थे तो ये जो दोगलापन था संग में वो भी बहुत सापतोर पे मुझे नजर आता है और आखरी बात जो की एक बड़ा कारण बना और जिसकी वज़े से मैंने पूरी तरीके से संग को छोड़ा वो कारण व्यक्तिगत रूप से मेरे साथ जो जातिगत भेदभाव और चुवाचूद किया उन्होंने अस्तिकला सियात्रा में आए मेरे घर में खाने से इंकार किय पेकेट बनवा करके लेगे और उन खाने के पेकेट्स को भी रास्ते में फेंक करके चलेगे और वहां आगे जाकर के दूसरे गाओं में अपरकास्ट हिंदों के यहां खाना बनवा करके रात में उन्होंने खाया और जब इस बात की का विरोध मेंने किया जब इस बात को उठाया, मैंने सवाल पूछा कि ये क्यों किया मेरे साथ, तो उन्होंने उसको सुनाई नहीं, बिलकुल नजरंदाज कर दिया, और बाद में ये भी कहना सुरू कर दिया, कि ये बहुत छोटी सी बात है, बहुत मामूली सी बात है, इसको बतंगर्ड नहीं बनाया जाना चाह और मैं रास्ट सेवा में लगा रहूं, नहीं कि इस तरीके से इधर उधर हो जाओं, तो एक जो मेरे लिए स्वाभिमान का प्रस्न था, मेरी जो असमिता का प्रस्न था, मेरी जो पहचान का प्रस्न था, उनके लिए बहुत छोटी सी बात थी, और वो जो बहुत छोटी सी ना समता मुलक समाज बनाना है ना बराबरी लानी है ना संसादन सब को देना है कोई लेना देना नहीं है उनको वर्ण व्यवस्ता जाती व्यवस्ता पर आधारित रूडी वादी हिंदू वादी पूरा एक व्यवस्ता बनाए रखनी है और उनका पूरा जो हिंदू और आदिवासी हैं उनका तो कोई माइने ही नहीं होगा वो तो बिल्कुल दोयम तियम दरजे के लोग होंगे यही पूरा उनका एजेंडा है और उसी दिसा में संग आगे बढ़ता है तो जब मैंने इन सब चीजों को समझा जाना तो मैं छोड़ करके बाहर आया और मैं अब लोगों को उनकी सच्चाई के बारे में आउगत कराता हूं और बताता हूं कि क्या स्तिती है और उनके जहांसे में क्यों नहीं आना चाहिए